डियर स्टूडेंट, आप लोगों ने मुझसे इस क्वेश्चन को पूछा था, मैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करने जा रहा हूँ, तो आप ध्यान से देखें और समझने का प्रयास करें। ये बोडमास से रिलेटेड simplification है। इसमें सबसे पहले हम बार ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं, यानी ये जो लाइन है आपका बार ब्रैकेट है, उसके बाद स्मॉल ब्रैकेट, ये आपका स्मॉल ब्रैकेट है, उसके बाद करली ब्रैकेट, ये आपका करली ब्रैकेट है, उसके बाद लार्ज ब्रैकेट, ये आपका लार्ज ब्रैकेट है। तो इसमें हम सबसे पहले बार ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं। डियर स्टूडेंट्स, सारे नंबर्स को, सारे ब्रैकेट को हम पुट करते जाएँगे नीचे वाले लाइन में, सिर्फ हम बार ब्रैकेट को इस लाइन में सॉल्व करेंगे। तो मैंने यहाँ पे 2550 को पुट कर दिया, minus large bracket 510 minus curly bracket 2070 minus small bracket 90 minus, अब बार ब्रैकेट यानी 80 और 70 को जब हम ऐड करेंगे तो आएगा 150। उसके बाद small bracket close, curly bracket close, large bracket close. Second step, फिर उसी तरह ऊपर के नंबर को पुट करेंगे और यहाँ पे स्मॉल ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे। तो ये हमारा पुट करते गए हम कंटिन्यू, फिर यहाँ पे 90 माइनस 150, तो बेटा ये 90 माइनस 150, तो हम देखेंगे कौन सा इंटीजर्स बड़ा है, किस साइन वाला इंटीजर्स बड़ा है। तो 90 पहले कोई नहीं <coughs> साइन है तो ये पॉजिटिव हो गया, माइनस 150, तो हमारा माइनस 150 जो है वो प्लस 90 से बड़ा है, तो हम 150 में से 90 को माइनस करेंगे तो हमारा आएगा माइनस सिक्सटी, क्योंकि जिस नंबर में से, जिस नंबर को हम माइनस करते हैं उस नंबर का साइन देखते हैं और उसी नंबर का साइन हम पुट करते हैं। तो यहाँ पे माइनस वन हंड्रेड फिफ्टी क्या है, प्लस नाइन्टी से बड़ा है, तो हम यहाँ पे क्या पुट करेंगे, माइनस सिक्सटी। बेटा नेक्स्ट स्टेप, अब हम स्मॉल ब्रैकेट को यहाँ से रिमूव करेंगे, तो आते हैं 2550 minus large bracket 510 minus curly bracket 270 plus. अब यहाँ पे बेटा ध्यान देना है कि प्लस कैसे आया, तो प्लस आपका कैसे आया, माइनस माइनस, यहाँ पे ब्रैकेट है तो ब्रैकेट के बाहर अगर कोई साइन है तो अंदर के साइन से मल्टीप्लाई हो जाता है, और जब मल्टीप्लाई होता है तो माइनस माइनस क्या होता है, प्लस होता है, तो minus into minus plus sixty. Next step same उसी तरह पुट करते जाएँगे, 2550 माइनस लार्ज ब्रैकेट 510 माइनस, अब इसको हम सॉल्व करेंगे तो 270 plus sixty equal to 330। Next 2550 minus large bracket 510 minus minus, अब 330 को हम बाहर पुट कर देंगे, यानी लार्ज ब्रैकेट में पुट कर देंगे। अब इसके बाद ये लास्ट आपका स्टेप है, इसमें हम लार्ज ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे। फिर हमने पुट किया वही नंबर 2550 माइनस, अब 510 माइनस 330 आप करेंगे तो आएगा आपका 180। अब हम क्या करेंगे लास्ट स्टेप में, 2550 में से 180 को माइनस करेंगे। जब 180 को माइनस करेंगे तो हमारा आएगा 2370। यह आपका क्वेश्चन सॉल्व हो गया। अब आप इसे ध्यान से देख लो बेटा और समझ लो। फिर भी कोई प्रॉब्लम होती है तो आप हमसे पूछ सकते हो।